मैं वो नहीं कंस, मैं वो नहीं। तुझे मारने वाला तो जन्म ले चुका है। हाँ।
हेलो नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा। आज अभी मैं हूँ मथुरा में और देख सकते हैं मेरे पीछे है मथुरा रेलवे स्टेशन। तो आज श्री कृष्ण जन्मभूमि का दर्शन करने जा रहे हैं हम लोग। ब्लॉग को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखना, साथ साथ वीडियो को लाइक करके शेयर करना मत भूलना। तो चलिए यहाँ से हमारी यात्रा शुरुआत होती है भगवान श्री कृष्ण का दर्शन करने के लिए। अभी हम इस रेलवे स्टेशन से यहाँ से टैक्सी लेकर के 10 रुपये में आप श्री कृष्ण जन्मभूमि तक जा सकते हैं, जहाँ पर आपको भगवान श्री कृष्ण के जन्म स्थान का दर्शन करना होता है। तो अभी पहले वाले गेट से अंदर आ चुके हैं और चल रहे हैं जन्मभूमि की तरफ। और सारा सामान जो है जन्मभूमि के पहले ही जमा हो जाता है, कोई भी सामान अंदर नहीं ले जाने मिलता। तो जब भी आप लोग आइए सारा सामान जमा करिए, कोई भी इलेक्ट्रिक डिवाइस छोटा सा छोटा भी नहीं जाने मिलता है। बहुत बड़ी सिक्योरिटी है यहाँ पर। ये सारी दुकानें यहाँ पर पहले मंदिर परिसर के बाहर ही देख लीजिए। और सामने की तरफ सेकंड गेट है और उम्मीद है कि वहीं सारा सामान जमा हो जाएगा, उसके आगे नहीं। तो इस तरह में देखिए ये धर्मशाला और बना हुआ है, काफ़ी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर। तो चलिए फाइनली देखिए सामने की तरफ है गेट नंबर 1 जन्मभूमि का। तो अभी यहाँ पर इसके राइट साइड में क्लॉक रूम है, जहाँ पर आपको सारा सामान जमा करना होगा, इसके बाद एंट्री होगी। तो चलिए हम जो है सबसे पहले इस तरह में सामान अपना जमा कर देते हैं, इसके बाद जो है जाएंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ अंदर ले जाना अलाउ नहीं है, बहुत तगड़ी जांच होती है। तो सामान घर इस तरह में चलिए जमा करते हैं सबसे पहले। तो फाइनली दोस्तों अभी हम दर्शन करके आ चुके हैं मंदिर से अंदर। मंदिर का दृश्य बहुत ही भव्य है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मंदिर बना हुआ है। अंदर में एक गुफा बनाई गई है जिसका 10 रुपये पर पर्सन चार्ज है। गुफा के अंदर भगवान श्री कृष्ण की तमाम लीलाओं के वर्णन जो है मूर्तियों के माध्यम से दिखाया गया है। बाकी मंदिर परिसर का जो मुख्य जो है भगवान श्री कृष्ण का जन्मस्थली है, वहाँ का दर्शन किया जहाँ पर वो कारागार बनाया गया था। काफ़ी अच्छा सा जगह है अंदर जाने के बाद में। और मंदिर जहाँ भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति रखी गई है वो भी बहुत भव्य है। उसके दोस्तों मंदिर जो है सुबह 7 से 12 बजे तक खुलता है और शाम को 4 से रात में 9 बजे तक। तो जब भी आप लोग आइए मथुरा भगवान श्री कृष्ण जी के जन्मस्थली के दर्शन करने, तो टाइम का विशेष ध्यान दीजिए। और बाकी जैसे मंदिर परिसर के आप सामने आएंगे तो ये आप सभी को मुख्य गेट सामने की तरफ दिख रहा है। बाकी यहाँ पर सामान जमा करने के लिए इस तरह में मोबाइल जो इलेक्ट्रॉनिक एसेसरी है, यहाँ पर 2 रुपये पर जो है सामान जमा किया जाता है इस तरह में। और सामने की तरफ बैग काउंटर है जहाँ पर आप अपना बैग जमा कर पाएंगे और उसके बाद आप सभी लोग दर्शन करने के लिए जा सकते हैं। अभी हम दर्शन करके निकल चुके हैं। अब चलते हैं यहाँ पर अन्य प्लेसों को कवर करने के लिए, क्योंकि अंदर कैमरा अलाउ नहीं था, जिससे मैं आप सभी को यहाँ के अंदर का व्यू जो है नहीं दिखा पाया हूँ। तो चलिए तो दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूं कंस किला, जो यमुना नदी के किनारे पर पड़ता है, जिसे कहा जाता है कि पुराने टाइम पर यहीं पर कंस का जो महल था वो हुआ करता था। मेरे पीछे देख सकते हैं ये पूरा एरिया है। यहाँ पर एक सरोवर की तरीके से बनाया गया है जो कच्चा है, और सामने की तरफ जो है एक पार्क के साइड में डेवलप किया जा रहा है, जहाँ पर काफ़ी लोग देखिए घूम रहे हैं। और अभी थोड़ी थोड़ी बारिश आ गई है। कंस का किला जो है सामने की साइड ऊंचे टीले पर है, जहाँ पर हम अभी आप सभी को लेकर के चलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आने के लिए आप सभी को अगर मंदिर से आते हैं जन्मभूमि से तो 20 रुपये रिक्शे वाले चार्ज करते हैं, जो आप कंस के किला के पास ला करके ड्रॉप करते हैं। फिर आप यहाँ पर आसानी से यमुना के किनारे द्वारकाधीश मंदिर और कंस किला ये सारी चीज़ें जो है घूम सकते हैं। यहाँ पर विश्राम घाट है जहाँ पर आप लोग स्नान कर सकते हैं। चाहे तो पहले यहाँ पर आइए, यहाँ पर घूम के इसके बाद दर्शन करने के लिए जाइए, या फिर वहाँ से आकर के यहाँ पर घूम लीजिए। तो आइए चलते हैं कंस किला के पास और वहाँ से दिखाते हैं आप सभी को कि आज किस हालात में बचा हुआ है। फाइनली देखिए बोर्ड लगा है कंस का टीला, और ये कंस का किला है जो पुराना, जिसे महाभारत काल से पुराना कहा जाता है। तो इसके ऊपर हम चलते हैं, आप सभी को इसकी भी एक झलक दिखाते हैं आज किस रूप में ये बचा हुआ है। ये वही कंस का किला है जिसे कहा जाता है कि भगवान श्री कृष्ण के मामा जी रहते थे इसी वाले किले में।